ये स्टूडेंट्स आज हम अपने नेक्स्ट वीडियो लेके आए हैं कलास 11 फिजिक्स यूनिट फरस्ट देखिए जो यूनिट फरस्ट के अंदर हम जो इंडिरेक्ट मेथड पढ़ रहे थे तो मेजरिंग ये लोंग डिस्टेंसी तो आज हम उनसे रिलेटेट कुछ नुमेरिकल्स लेके आएं इस वीडियो में तो इस्टूडेंट्स आए हम शुरू करते हैं देखिए जो हमारे इंडिरेक्ट मेथड फॉर मेजरिंग डिस्टेंसी तो यहां पर ही हमारी टाइप ए है इसमें जो फॉर्मल यूज होंगे वह आपको दिखाया गया है नीचे कि ओडर ओफ मैगनिचूड ओफ दा क्वांटिटी इन दा पावर ओफ टैन ठीक है विच कि आपको पता है कि जैसे मान लीजिए इको मेथर आप बोलेंगे कि यहां पर सोनार होता है, एक सनार जो साउंडं निविकैशन नविकैसन, न एड रिक इन ठीक है, जो लट्रास तो यहां वहां पर हमारा कोई SHEEP है, ठीक है, so यहां से जब SOUND है वो नीचे आएगी और फिर वहांप्रस वहां पहुंसती क्या है, ठीक है, तो SOUND हमारा DOUBLE DISTANCE करती है, मालीजी, DISTANCE X तो X DISTANCE नीचे आई और X उपर से लीगी, ठीक है तो टोटल दिस्टेंस क्या होगा एकस फ्लस एकस Jahren और यह वी मल्टिप्लाइब एटीग क्या होती है लिसरेंस अपराइट मैं नाम में टाइम क्या होते एकश्वीट मल्टिप्लाइब भाइट ठीक है तो जो हमारा इस्टेंस से डवल ट्रेवल किया तो इसको टू एक्स लेंगे ध्यान रहे अब हम बात करते हैं कैपलर्स ला ठीक है यह होता है टीस के डिरेक्ली प्रपोर्शनल टू आर क्यूब यह आप लोग ग्रेवटेशन में और अच्छे से पढ़ोगे फिलाल आप याद रख लें य इस डिरेक्ली प्रपोर्शनल टू क्यूब ऑफ सेमी मेजर एक्सिज यह हमारा कैपलर्स थर्डला है इसका भी यूज होगा इसमें एक साइज ऑप दा मॉलेक्यूल ओफ ऑलेक एसीड जो अलेक एसीड होती है उसके मॉलेक्यूल की साइज निकालने के लिए हमारे पास एक वॉल्यूम वी ठीक है यह हो गया एरिया ओफ और एक एसीड लेयर तो यह हमारी टाइप में यह फॉर्मूले यूज होंगे तो आप इनको देख लें तो आए हम सुरू करते हैं हमारा एक्जामपल वन एक्सप्रेस वन लाइट येर इन ट्रम्स ओफ मीटर ठीक है वाट इ टूप इंटाइट येर क्या होता है डिस्टेंस ट्रेल बाइट इन वेक्यो इन वन यहज़ टीक है जो हमने पहले पर लिया है तो आपको पता है जो The Speed of Light है इन वेक्यूम 3 into 10 to power 8 और time हमने ले लिए 1 year तो 1 year को second में change करो तो 365.25 days ठीक है एक days में 24 hours एक hour में 60 minute और एक minute में 60 second ठीक है तो ये हमारा आजाएगा 0.946 into 10 की power 16 meter ठीक है एक्शल में ये हम लेते हैं 9.46 into 10 की power 15 meter लेकिन जब order of magnitude निकालते हैं तो जो 10 की power के अलावा जो factor होता है उसको 10 से छोटा रखते हैं ठीक है उसको 10 से छोटा रखेंगे तो ये चाहे तो आप ऐसे कर लें कि 0.946 तो आपने देखा जो 5 से छोटा होता है उसको हम 1 count करते हैं या फिर ऐसे कर लो कि ये 5 से उपर है 9.46 तो इसको हम 10 count करेंगे तो ये 10 की power 16 हो जाएगा तो order of magnitude है वो light year का क्या हैगा 16 इसके बाद हम बात करते हैं second example की the moon is observed from two diametrically opposite points A and B on earth ठीक है the angle theta subtended at the moon by the two direction of observation is 1 degree 54 minute given the diameter of earth to be about 1.276 into 10 to keep out 7 meter तो calculate the distance of the moon from earth तो इसमें हम angular diameter वाला formula यूज करेंगे ठीक है आपको क्या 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 given है ठीक है यहाँ पे जो angle है वो given आपको 1 degree 54 minute और earth का diameter given है ठीक है तो आपको distance measure करना है तो यह बिलकुल easy है यहाँ पे आपको angle theta given है 1 degree 54 minute ठीक है तो पहले तो आप इसको minute में change करें ठीक है तो minute में हमने इसको change किया तो यह आपको पता है कि 1 degree में 60 minute होती है ठीक है तो 60 और पलस 54 यह 100 15 minute आ गई ठीक है इसको second में change करो तो multiply by 60 60 और फिर आप इसको जब radian में change करोगे तो multiply by pi upon 180 यह यहाँ पे जैसे direct के है कि 1 जो second होती है वो 4.85 इंटू 10 के माइनस 6 रेडियन होती है ठीक है तो theta के value आपके आ जाएगे 3.32 इंटू 10 के माइनस 2 रेडियन अर्थ का जो diameter है वो आपको L के बराबर है 1.276 इंटू 10 के पाइन मेटर और अर्थ मून डिस्टेंस यह आर्थ के लिए तो यहाँ पर आप यूज करोगे L is equal to R theta ठीक है जैसे कि मान लीजिए यह यहाँ पे यह आपके आर्थ है ठीक है यहाँ पर मून है तो आपको theta given है ठीक है यह diameter given है ठीक तो आपको यह वाली distance निकालनी है तो यह तो L हो गया R आपको निकालनी है theta अपका given है तो यहाँ पर ओजाएगी अपने theta क्या होता है R कपोन radius ठीक है आपको radius निकालनी है जो distance है तो R के ओजाएगा L अपोन theta ठीक है तो जो यह radius है यह हमार का है distance of the moon from the earth तो यहाँ पर formula रखेंगे तो यह हमारा आजएगा 3.84 x 10 की पावर 8 meter उसके बाद हम बात करते हैं example 3 अंशेयर्टी शोल्ड एक्जाम्पल है यह the sun's angular diameter is measured to be 1922 ठीक है the distance of the sun from the earth is 1.496 x 10 की पावर 11 meter तो what is the diameter of the sun आपको theta दे रखा है यह आपका theta है यह second में है तो इसको radian में change करोगे तो multiply by pi upon 180 ठीक है और आपको r given है 1.496 x 10 की पावर 11 meter l आपको निकालना तो l is equal to r theta आप यह value रखोगे तो यह आजाएगा 1.39 x 10 की पावर 9 meter ठीक है इसके बाद देखिए यह हमारा अंशेयर्टी शोल्ड एक्जाम्पल है यह भी a man wishes to estimate the distance of a nearby tower from him, stand at a point A in front of the tower C and sports a very distant object O in line with AC, he then walks perpendicular to AC up to B a distance of the 100 meter and look at the O and C again since O is very distant the direction of B O is practically the same as A O but he finds the line of sight of C shifts from the original line of sight by angle theta ठीक है तो estimate the distance of the tower C from the original position A ठीक है तो यहां पर यह देखिए यह आपको दिखाए गया है कि माली जी कोई बैखती है वो A point पे है ठीक है ए पोइंट से वो tower C को देखता है ठीक है फिर वो 100 meter point B पे चला जाता है B पर से फिर उस tower को देखता है ठीक है तो यहां पर हमारा जो कोई भी object O है ठीक है वो distant object है यह मान लीजिए वो बीच में है तो यहां पर आपको जो tower है उसकी height निकाल लीजिए तो दिखिए यहां पर आपको clear लिजिख रहा है ठीक है वो 40 degree है यह भी आपकी 100 meter है तो आपको AC निकाल लीजिए तो simply आप इसको निकाल सकते हैं एंटर एंगल ABC 10 theta AB upon AC तो AC हो जाएगा AB 10 theta 100 upon 10 40 degree तो यहां से AC आपका जाएगा 119 meter उसके पार next example है यहां सेट्ड़ ओफ टावर श्तेंडिंग ओण एएलेवल प्लेंग उसप्तो भी 50 meter लोंगर ठीक है वन शन अल्टिटीटटीटीटीज थर्टी डिग जब यह सन है वो सरफेस से 30 डिगरी का एंगल बनाता है ठीक है तो उस समय जो शेड़ होती है वो 50 meter लोंग होती है ठीक है, them when it is 60 degree, find the height of the tower, ठीक है, दिखिए, कोई भी object है, वो a point पे, ठीक है, 60 के angle पे, जो 50 meter चला जाता है, वो point पे, तो अब जो, हमारा जो altitude है, जो angle है, ठीक है, वो 30 degree हो जाता है, तो आपको tower की height निकाले, student इस तरह की question आपके trigonometry में 10th में आये थे, बिल्कुल वैसे ही है, ठीक है, पहले आप triangle लीजिए, triangle हमारी ले ली, O, B और यहां tower पे कोई भी point ले ली हमने, तो यहां से आपकी court 30 degree, ठीक है, base upon perpendicular, तो यह हो जाएगा, O, B और H, इसी तरह कोट 60 यह आपका हो जाएगा, A, B, H, अब यह court 30 minus court 60, O, B minus A, B, H, तो यह हमारा O, A हो जाएगा, जो कि 50 meter given है, तो यहां से हम value रखके, और H की value निकाल लेंगे, तो यह simple question है, आप लोगोंने trigonometry में भी पढ़ा है, ठीक है, student, अब हम लेते हैं, हमारी, इसी तरह से हम बात करते हैं, ठीक, यह हमारा आ गया, आप लोगोंने 9th class में, जो sound world chapter था, उसके अंदर इस तरह के numerical किये थे, a rock underwater is 1595 meter deep, find the time in which an ultrasonic signal returns after reflection from the rock, speed of the ultrasonic wave in water is 1450 meter per second, देखिए, आपको x given है, ठीक है, और जो water के अंदर ultrasonic की जो speed है, वी वो given, आपको t निकालना है, तो यहाँ पर देखिए हो, जो sound है, एक बार नीचे जाएगी और फिर वापस आएगी, ठीक है, तो आपको बताया कि, रोग अंदर दा वाटर वो आपकी 1595 meter गहरी है, ठीक है, तो 1595 meter तो वो गई है, और 1595 यह वापस आई है, ठीक है, तो यहाँ पर distance आपका, इतना distance travel करने में, आपका कितना time लगा, वो आपको निकालना है, और आपकी आने और जाने की speed है, वो तो constant है, 1450 meter पर second, तो यहाँ पर आप formula सीधा use करोगे, V cross T is equal to X plus X, ठीक है, तो यहाँ से 2 आपका 2X upon V, तो यह आजेगा 2.2 second, देखे, student जो हमारा ultra sound से related question होते हैं, तो उसमें distance हमेशे double लेना पड़ता है, क्यो यह example 7 है, यह हमारा kepler's लाके उपर है, ठीक है, तो इसमें आप देखो, जब हम दो चीजों को compare करते हैं, ठीक है, जैसे यहाँ पर suppose there existed a planet that went around the sun twice as fast as the earth, तो what would its original size, तो देखिए आपको यह कहता है कि sun twice as faster as the earth, कोई भी planet है वो आर्थ से दुगनी speed से चल रहा है, ठीक है, तो जो time है planet का, वो half हो जाएगा, जो speed दुगनी होगी तो time आदा हो जाएगा, time of earth, ठीक है, तो आपको क्या बताना है, orbital size, radius निकालनी आर्पी, आर्पी आपको पता है, 1 AU होती है, ठीक है तो यहां से आप इसको capital ला, इसको compare करेंगे, यह formula लेके तो यह हमारा आजएगा, आर्पी 0.63 है, ठीक है, आप इसको एक बार lightly देख लें, क्योंकि जब इस तरह के question हमारे gravitation में काफी आएंगे, तो वहां पे और better understanding होगी, फिलाल आप इसको ऐसे देख लें, formula put up करके, ठ के student, तो gravitation में हम इसको और अच्छे से कराएंगे, इसके बाद आती, next type, next question 8, a drop of olive oil of radius 0.25 mm, separates into a circular film of radius 10 cm on the water surface, estimate the size of the molecule of oleic acid, olive oil है, उसकी radius given है, और जैसे ही वो उसके उपर separate होती है, तो जो circular film है, उसकी radius given है, 10 cm, तो आपको है वो estimate करनी है, size of the molecule of oleic acid, ठीक है, आपको R given है, mm में है, इसको मीटर में change कर लो, 1 mm is equal to 10, 2 की पार minus 3 meter, radius 10 cm, इसको मीटर में change करोगे, तो ये 10, 2 की पार minus 2, तो ये 10 की minus 1 meter होगे, thickness of oil film, और जाएगा volume of oil drop upon my area of the field, ठीक है, तो ये इसको जब आफ value put करोगे, जो volume होता है, oil drop circular होती है, तो volume of circular object 4 by 3 pi r क्यों, और area of the film, film है, उसका area of cross section के हिसाब से, एक circle हो गया, तो pi r square, ठीक है, ये आगया 2.08 into 10 की minus 9 meter, तो we have assumed the oil film to be one molecule thick, कि जो film है, उस इतनी है कि एक-एक molecule जितनी ही उसकी मोटाई है, तो size of the molecule of folic acid आ जाएगी है, 2.08 into 10 की minus 9 meter, इसके बार next type भी आती है, measurement of time, ठीक है, fractional error होता है, difference in time upon my time interval, इस पर based हमारा है, ठीक है, ये हमारे question है, तो यहाँ पर, हम कहेंगे कि ये जो question है, इनका एक-एक कर लेते हैं, बाकी का आप देख लेना, इसमें केवल fractional error निकालना आपको, ठीक है तो difference in time और time interval, जैसे पहला question है, ये हमारा, example 9, age of the universe is about 10 की power 10 years, where is the mankind has existed from 10 की power 6 years, how many seconds would the man have existed in age of universe, were one day, ठीक है, तो यहाँ पर आपको दीगी है, age of mankind, 10 की power 6 years, और age of the universe 10 की power 10 years, ये हमारा हुझे हैगा, इसको हमने ले लिया, x upon 1 day, तो यहाँ पर x की value आजेगी, 10 की power minus 4 days, ठीक है, means 8.64 second, तो हम कहेंगे कि 8.64 second, क्या है, man have existed if age of the universe were one day, ठीक है, अगर universe की age अगर one day हम मान रहें, तो आदमी 8.64 second तक ही जीवित रहेगा, तो ये इस तरह की question है, आप इनको देख लें, एक हम ये थोड़ा से ये कर लेते हैं, linear magnification, size of the image और size of the object, आप लोगों ने 10th class में, जो हमारा reflection and reflection है, उसमें पढ़ा होगा, magnification, size of the image और size of the object, और linear magnification, under the root, aerial magnification, ठीक है, तो जैसे हमारा question number 11, हम इसको देख लेते हैं, ए 35 mm wide slide, with 24 mm x 36 mm picture is projected on a screen, ठीक है, एक हमारे पास एक screen है, 24 x 36 mm की, और उसके उपर 35 mm, चोड़ी, एक पे, फिलम चल रही है, ठीक है, यहाँ पर, देखे एक बार पर इसे देखते हैं, ए 35 mm wide slide, with, is projected on a screen, placed 12 cm from the slide, देखे, यहाँ पे, एक की 35 mm wide slide है, ठीक है, with, 24 x 36 mm picture है, उसको एक screen के उपर projected किया गया है, जो की, screen से 12 cm की दूरी पे, the image of the slide picture on the screen measure, 1.0 meter x 1.5 meter, तो what is the linear magnification of the arrangement, तो देखे, area of the object, object का area हो गया, 24 x 36, ठीक है, और 10 की पाउर 6 से multiply करेंगे, तो meter square में change हो जाए, और area of the image क्या हो गया, 1.0 mm x 1.5 mm, तो 1.5 meter square, तो aerial magnification का हम बात करेंगी, तो यह हमारा 1736 आ गया, ठीक है, और अगर यहाँ पे हम linear magnification की बात करें, तो अंडर दी रूट, 1736 तो यह हमारा आ गया, यहाँ पे हमारा aerial magnification, एको aerial magnification हमने निकाला है, तो linear magnification हो जाएगा, aerial magnification under the root, तो यह हमारा आ गया, 41.77, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे यह गलत है थोड़ा सा लग रहा है, देखिए यह हमारी क्या है, area of the image, और यह area of the object, तो aerial magnification, ठीक है, तो यहाँ से जो हमारा linear magnification हो जाएगा, तो यहाँ पर aerial magnification निकालो, फिर linear निकालोगे, तो यह इसका under root हो जाएगा, ठीक है, यह इस तरह से है, आप ध्यान दे, कि सबसे पहले aerial magnification निकालोगे, और फिर linear magnification निकालोगे, तो 1736 under the root, यह आजाएगा 41.77, तो student यह हमारे question थे, ठीक है, आप इनको करना, next video के अंदर हम अपना first unit का, अब हमारा important part शुरू होगा, ठीक है, dimensional formula हम उनको करेंगे, और वहीं से actually हमारी unit first है, वो शुरू होती है, first unit के जो दो part है, ठीक है, एक तो हमारा जो dimensional formula और एक error, इनी में से ही competitive exam में question आते हैं, तो उन दोनों को हम बहुत अच्छे से करेंगे, अब तक जो हमने किया है, यह just हमारा introductory part था, simple था यह आप लोग 10th में भी पढ़ चुके हैं, ठीक है, अब हमारा काम अगली वीडियो में है, वो शुरू होगा, तो student miss नहीं करनी है, अब आपको हर वीडियो को अच्छे से देखना है, तो student मिलते हैं आपको next exciting वीडियो के साथ, वीडियो को like करें, share करें, और अगर अभी तक आप लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, तो सब्सक्राइब करें, ओके थैंक के,